नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है MJT Education में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Nairobi flies के बारे में। तो यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं दोस्तों, रिसेंटली हुआ क्या है कि Nairobi flies जो कि केन्या से उड़कर इंडिया के अंदर आई हैं, केन्या एक अफ्रीकन कंट्री है, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो ये इंडिया में आ गई हैं और Sikkim के अंदर इन्होंने कई सारे स्टूडेंट को प्रभावित किया है। आप यहाँ पर न्यूज़ देख सकते हैं, Nairobi flies approximately hundred of students को प्रभावित कर चुकी हैं Sikkim के अंदर। Sikkim की मैनिपल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के अंदर यहाँ पर जो स्टूडेंट पढ़ाई करते थे उनको यहाँ पर Infected कर दिया गया है इन पर्टिकुलर flies के द्वारा। तो इन इस वीडियो में हम इस, इन flies के बारे में जानेंगे, ये कहाँ से उड़कर आ रही हैं, किस तरह से ये इन लोगों को प्रभावित कर रही हैं और इनके बारे में जानेंगे कि क्या इतिहास में ऐसा कोई आउटब्रेक हो चुका है जो कि हमें चिंता का विषय बन सकता है। तो इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपसे पूछता हूँ एक क्वेश्चन। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि रिसेंटली जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा एक स्पीशीज़ को पाया गया था, एक स्पीशीज़ को स्पॉट किया गया था जिसका नाम है वाइट चीक्ड मैकैक। आपको ये बताना है कि ये कौन से स्टेट के अंदर देखा गया था। आपके ऑप्शंस हैं असम, Sikkim, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर। यदि आप इसका सही आंसर जानते हैं तो अभी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और यदि आप नहीं जानते हैं तो इसका सही आंसर मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो के एंड में। इसके अलावा दोस्तों, यदि आप हमारे साथ में जुड़े रहना चाहते हैं, यदि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस को प्राप्त करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस लगातार मिलती रहेंगी और इसी तरह की ट्रेंडिंग वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हुए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ Nairobi flies के बारे में। तो दोस्तों, जो Nairobi flies हैं, अब नैरोबी एक जगह है केन्या के अंदर। दोस्तों, ईस्ट अफ्रीका में एक देश हमें देखने को मिलता है जिसका नाम है केन्या और उसी की कैपिटल है नैरोबी। वहीं से ये जो फ्लाइज़ हैं ये उड़कर Sikkim के अंदर आ रही हैं और यहाँ के जो स्टूडेंट हैं उन, उनको यहाँ पर प्रभावित किया है। अब Sikkim के अंदर क्यों आ रही हैं ये? क्योंकि हमें पिछले कुछ समय से Sikkim के अंदर काफ़ी ज़्यादा रेनफॉल देखने को मिला है। अब इस रेनफॉल के कारण से ये flies अट्रैक्ट कर रही हैं और वहाँ पर आ रही हैं, क्योंकि हम जानते हैं दोस्तों कि जो इंसेक्ट होते हैं, जो flies होती हैं, हम देखते हैं बारिश के सीज़न में ये काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलती हैं। और रिसेंटली मानसून आ चुका है इंडिया के अंदर, जिससे कि बारिश बड़ी बड़ी भारी मात्रा में हो रही है। हमने असम के अंदर देखा था किस तरह से फ्लड आया था और भयंकर तबाही मचाई गई थी। तो इसी तरह से अब नैरोबी जो flies हैं वो उड़कर आ रही हैं Sikkim के अंदर। अब Nairobi flies की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये केन्या के जो नैरोबी जगह है वहाँ से निकलती हैं, तो इन्हें केन्या flies भी कहते हैं, केन्यन flies। इसके अलावा ड्रैगन ड्रैगन बग्स भी इन्हें कहते हैं। ये स्मॉल इंसेक्ट होती हैं, बीटल लाइक इंसेक्ट होती हैं और इनकी टू स्पीशीज़ पाई जाती हैं। एक है पेड्रस एक्सिमियस और एक है पेड्रस सेबियस। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर केन्या की बात करें तो केन्या आपको देखने को मिलेगा अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर। यहाँ पर जो इंडियन ओशियन है वहाँ पर इसकी बाउंड्री हमें देखने को मिलती है। ये केन्या है, इसके बारे में आगे और चर्चा करेंगे, लेकिन पहले मैं इन flies के बारे में आपको बता देता हूँ। तो ये flies हैं, इन्हीं को कहा जा रहा है Nairobi flies। अब इनका जो कलर है वो हमें देखने को मिलता है ऑरेंज और ब्लैक। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ऑरेंजिश है और थोड़ा थोड़ा ब्लैक कलर भी इनको देखने को मिलता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि Sikkim के अंदर हाई रेनफॉल देखने को मिला है पिछले कुछ वीक्स के अंदर, जिससे ये Sikkim में आकर अट्रैक्ट हो रही हैं, वहाँ के स्टूडेंट को प्रभावित कर रही हैं। दोस्तों, ये जो पर्टिकुलर इंसेक्ट हैं ये ब्राइट लाइट से भी अट्रैक्ट करते हैं। हमने देखा है अक्सर कि हमारे घरों में ही देखा होगा जहाँ पर लाइट के बल्ब लगे होते हैं, जहाँ पर बहुत ब्राइट लाइट होती है, वहाँ पर अक्सर कई सारे कीड़े आ जाते हैं, कई सारे इंसेक्ट आ जाते हैं। आपने देखा होगा।
रेनी सीजन के अंदर जो लाइट के जो बल्ब होते हैं उनके आसपास कई सारे इंसेक्ट हमको देखने को मिलते हैं। तो इसी तरह से ये ये जो इंसेक्ट हैं ये भी इसी तरह से हैं और ये भी ब्राइट लाइट से इंटरेक्ट करते हैं, उनसे अट्रैक्ट करते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये ह्यूमंस को किस तरह से प्रभावित करती हैं इनके बारे में मैं आपको बताऊं तो ये जो पर्टिकुलर स्पीशीज़ हैं, ये जो इंसेक्ट हैं, ये ह्यूमन की स्किन पर आकर बैठ जाते हैं, लेकिन दोस्तों और इंसेक्ट की तरह ये उन्हें काटते नहीं हैं। हमने देखा है कि हम देखते हैं एक मॉस्किटो होता है, मॉस्किटो यदि हमारी स्किन पर बैठ जाता है तो वो हमें बाइट कर लेता है, लेकिन ये जो मक्खियाँ हैं, ये जो फ्लाइज़ हैं, ये हमें काटती नहीं हैं, बल्कि ये क्या करती हैं, चुपचाप बैठी रहती हैं। यदि हम इनको हटाने का प्रयास करते हैं, हड़बड़ी में यदि हम इनको हटाते हैं तो ये एक सब्सटेंस को रिलीज़ करती हैं जिसका नाम है पेड्रिन। अब ये पेड्रिन सब्सटेंस क्या करता है, ये हमारी स्किन में जाकर वहाँ पर इरिटेशन करने लगता है, वहाँ पर हमें इचिंग होने लगती है, जिसके कारण से हम वहाँ पर उसको रब करते हैं, जिससे क्या होता है कि हमें एक और सेकेंडरी इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है, जो कि हमारे लिए चिंता का विषय हो सकता है। दोस्तों इसके अलावा ये जो पेड्रिन नाम का सब्सटेंस है ये हमारी बॉडी में अनयूजुअल मार्क भी उत्पन्न कर देता है, रेड रेड निशान हमारी बॉडी पर देखने को मिल सकते हैं और हमारी स्किन में बर्निंग भी हो सकती है। आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ जो मैंने शुरुआत में, आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का इन्फेक्शन हमें हो जाता है यदि ये जो सब्सटेंस है ये हमारी बॉडी पर आ जाता है, तो इस तरह का हमें इन्फेक्शन देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों और चर्चा करें इनके बारे में तो हिस्ट्री के अंदर भी हमें इस तरह का एक आउटब्रेक देखने को मिला था। तो रिसेंटली रिसेंटली तो नहीं दोस्तों, हिस्ट्री में 1998 के अंदर ये इन्फेक्शन फैला था अफ्रीका के अंदर, ईस्टर्न अफ्रीका में, जो केन्या वाला रीजन है केन्या में भी फैला था और उसके अदर रीजन्स में भी ईस्टर्न अफ्रीका में फैला था। लेकिन अफ्रीका के बाहर की अगर बात करें तो पहले भी हमें देखने को मिल चुका है इंडिया, जापान और पैराग्वे के अंदर ये जो इन्फेक्शन है ये फैला था, ये फ्लाइज चली गई थी जिनसे वहाँ के लोगों को प्रभावित किया था। तो दोस्तों कुछ केसेस के अंदर ये जो पर्टिकुलर इन्फेक्शन है ये काफ़ी ज़्यादा घातक भी हो सकता है। हमने इंडिया के केस में अभी देखा है कि जो स्टूडेंट्स इससे प्रभावित हुए हैं उनमें कई सारे स्टूडेंट को मेडिकल ट्रीटमेंट यहाँ पर दिया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों एक स्टूडेंट ऐसा भी है जिसके अंदर ये जो इन्फेक्शन है इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि उसे सर्जरी करवाने की भी ज़रूरत पड़ गई है। तो यहाँ पर इस तरह की कॉन्सिक्वेंसेस इसके हमें देखने को मिल सकते हैं। अब इनसे बचाव के क्या उपाय हो सकते हैं दोस्तों, इनसे बचाव के उपाय की बात करें तो यदि ये हम हमें हमारी बॉडी पर ये इन्फेक्शन फैला देते हैं, यदि हमें इन्फेक्ट कर देते हैं, मान लीजिए हमारे हाथ पर इनने इन्फेक्शन कर दिया है, तो वो हाथ हमें कहीं और स्किन पर नहीं लगाना है, जिससे क्या होगा कि हमारी जो स्किन है वहाँ पर और कहीं पर इन्फेक्शन नहीं होगा। इसके अलावा बार बार हमें हाथ धोने की आवश्यकता है। इसके अलावा दोस्तों हमें नेट्स के अंदर सोना चाहिए, जिससे कि ये जो मक्खियाँ यदि हमारी बॉडी पर आ भी जाती हैं, आ ही नहीं पाएंगी वहाँ से तो, और यदि आ भी जाती हैं तो हमें क्या करना होगा, बड़ी सावधानी से इन मक्खियों को अपनी बॉडी से हटाना होगा। हमें हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना होगा, क्योंकि यदि हम जल्दबाजी करेंगे तो ये वो सब्सटेंस छोड़ देंगी, बल्कि हमें चुपचाप एकदम सावधानी से इन्हें अपनी बॉडी से हटाना चाहिए। तो इस तरह के उपाय हम अपना सकते हैं इनसे बचने के लिए। और बाकी यदि इन्फेक्शन ज़्यादा फैलता भी है तो फिर मेडिकल ट्रीटमेंट की व्यवस्था भी जल्द ही कर दी जाएगी। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ केन्या के बारे में, जैसा कि मैंने आपसे कहा था। तो जो केन्या है वो अफ्रीका की ईस्टर्न साइड पर स्थित है, आप देख सकते हैं। इसके कुछ पड़ोसी देशों के बारे में जान लेते हैं। तो सोमालिया आप देख सकते हैं, इथियोपिया, साउथ सूडान, युगांडा और तंजानिया। अब जो केन्या है, केन्या की जो कैपिटल है वो है नैरोबी, और यहाँ पर ये इंडियन ओशन से अपनी बाउंड्री शेयर करती है।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अफ्रीका का मैप आपको छोटा सा दिख रहा होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर स्थित है केन्या। इसकी लोकेशन आप इस तरह से अफ्रीका के मैप में भी देख सकते हैं। और यहाँ पर एक यूएन का इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर है, उसका आंसर चलिए उसका आंसर मैं ही आपको बताता हूँ। यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर हमें केन्या की कैपिटल नैरोबी के अंदर देखने को मिलता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो केन्या के बारे में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती थी, वो मैंने आपको बताई। अब मैं आपको बताता हूँ जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था उसका आंसर। तो जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जो वाइट चीक्ड मैकैक इसको खोज स्पॉट किया गया था, इसका सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के अंदर इसको देखा गया था इंडिया में पहली बार, फर्स्ट टाइम इन इंडिया इसको स्पॉट किया गया था। दोस्तों इसके बारे में मैं आपको बताऊँ तो ये है इसका इमेज, आप देख सकते हैं ये वाइट चीक्ड मैकैक है और ये हमें सबसे पहले देखने को मिला था चाइना के अंदर। चाइना के अंदर टू थाउजेंड फिफ्टीन में इसको सबसे पहली बार देखा गया था और अब इंडिया के अंदर अरुणाचल प्रदेश में इसको देखा गया है। तो जो अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन है ये भी वहाँ से कुछ ज़्यादा दूर नहीं है। जब इसको पहली बार देखा गया था ट्वेंटी फिफ्टीन में, उससे लगभग टू हंड्रेड किलोमीटर की दूरी पर ये जो अरुणाचल प्रदेश का जो एरिया है जहाँ पर इसको स्पॉट किया गया है वो स्थित है। तो इस तरह से ये वहाँ से कहीं से माइग्रेट करके भी आ सकता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें थी इसके बारे में। तो उम्मीद है वीडियो आप समझ पाए होंगे, आप काफ़ी ज़्यादा नॉलेज यहाँ से गेन कर पाए होंगे। दोस्तों यदि आपने अभी तक MJT Education के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारी वीडियोज़ के लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगे, फ्री पीडीएफ्स मिलेंगे और फ्री में क्विजेज मिलेंगी जहां पर आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यदि आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो MJT Education आपके लिए लाया है जीएस और साइंस के कंप्लीट बैचेस। यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स ही पढ़ाए जाएंगे मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। तो यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो रेट है ये कभी भी बढ़ सकती है। यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और साथ में आपको एक नंबर भी दिया है डिस्क्रिप्शन में जहां पर आप अपनी क्वेरीज को सॉल्व करवा सकते हैं। इसके अलावा यहां पर आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिलेंगी, डिटेल्ड पीडीएफ मिलेंगे, फ्री प्रैक्टिस सेट मिलेंगे जिससे आप अपनी जो है प्रैक्टिस है वो कर पाएंगे। साथ में आपको स्ट्रेटजी बताई जाएगी जिससे आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको और बेहतर बना पाएंगे। इसके अलावा यदि आप हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं एमजेटी करंट अफेयर्स, आप सर्च कीजिए प्ले स्टोर पर जाकर, वहाँ पर आपको हमारी वीडियोज़ के पीडीएफ मिल जाएंगे, फ्री में क्विजेज मिलेंगी और साथ में आपको और कई सारे स्टडी मटेरियल, ये सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं यदि आप हमारे ऐप को डाउनलोड करते हैं तो। इसके अलावा दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आपने अभी तक MJT Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी कर लीजिए और यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।